आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा आज भोपाल में अपना संकल्प पत्र जारी करेगी। चुनाव आयोग द्वारा मतदाताओं को घर से मतदान करने की सुविधा का भरपूर लाभ उठा रहे बुजुर्ग और दिव्यांग। पांच दिवसीय दीपोत्सव के दूसरे दिन आज लोग मना रहे हैं रूप चतुर्दशी। और क्रिकेट विश्व कप में कल दक्षिण अफ्रीका ने अफगानिस्तान को हराया। आज ऑस्ट्रेलिया से बांग्लादेश का और इंग्लैंड से पाकिस्तान का मुकाबला होगा। अब समाचार विस्तार से। भारतीय जनता पार्टी विधानसभा चुनाव को लेकर आज अपना घोषणा पत्र जारी करेगी। भाजपा ने इसे संकल्प पत्र नाम दिया है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा और संकल्प पत्र समिति के संयोजक जयंत मलैया आज दोपहर साढ़े बारह बजे कुशाभाऊ ठाकरे कन्वेंशन सेंटर भोपाल में संकल्प पत्र का विमोचन करेंगे। चुनाव आयोग द्वारा प्रदान की गई घर से मतदान करने की सुविधा का लाभ बड़े पैमाने पर लोग उठा रहे हैं। पेश है हमारे संवाददाता की एक रिपोर्ट।
भारत निर्वाचन आयोग द्वारा 80 वर्ष से अधिक उम्र के वरिष्ठ नागरिकों और 40 फीसदी से अधिक दिव्यांगता वाले मतदाताओं को घर से मतदान करने की सुविधा दी गई है। मध्य प्रदेश में 9 नवंबर तक अड़तालीस हजार आठ सौ चौरानवे मतदाताओं ने इस सुविधा का लाभ उठाया है। इसके अलावा निर्वाचन ड्यूटी में लगे एक लाख छियासठ हजार से ज्यादा और अत्यावश्यक ड्यूटी में शामिल 532 अधिकारियों और कर्मचारियों ने भी पूरी गोपनीयता के साथ मतदान कर लिया है। इस तरह मध्य प्रदेश में अब तक मतदान से पहले ही दो लाख से अधिक लोग वोट डाल चुके हैं। मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को एक ही चरण में सभी 230 सीटों पर मतदान होगा। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
प्रदेश में आज दीप पर्व की शुरुआत के बाद भी विधानसभा चुनाव के लिए चुनाव प्रचार जोरों पर है। वहीं सभी पार्टियों के स्टार प्रचारक पूरी ताकत से प्रचार में जुटे रहे। प्रदेश में सत्रह नवंबर को एक ही चरण में सभी 230 सीटों पर मतदान होगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज बैतूल जिले के आमला भैंसदेही क्षेत्र में प्रचार पर रहेंगे। वे उमरिया, सिवनी, बरघाट और छिंदवाड़ा जिले के पांढुर्णा, सौसर में भी चुनावी सभा लेंगे। वहीं असम में मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा नर्मदापुरम, सिवनी, मालवा और हुजूर विधानसभा भोपाल में JANSAMPARK और सभाएं करेंगे। ज्योतिरादित्य सिंधिया अलीराजपुर, महिदपुर और सांवेर में स्थानीय कार्यक्रम में भाग लेंगे। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल राजगढ़ जिले के ब्यावरा में चुनावी सभा करेंगे। केंद्रीय वित्त मंत्री और वरिष्ठ भाजपा नेता निर्मला सीतारमन ने कल इंदौर में मीडिया से बातचीत में कहा कि कांग्रेस सरकार ने अपने पंद्रह माह के कार्यकाल में पचास से ज्यादा केंद्रीय योजनाओं को लागू नहीं किया।
केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा ने भिंड के नया गांव में आयोजित जनसभा को संबोधित किया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अनूपपुर और मंडला जिलों में जनसभा को संबोधित किया। उधर सतना और बड़वानी जिलों में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी ने रैली को संबोधित किया। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने खंडवा जिले के हरसूद में जनसभा की। वहीं निवाड़ी जिले में समाजवादी पार्टी सांसद डिंपल यादव ने विश्वास जताया कि आने वाले समय में मध्यप्रदेश में समाजवादी पार्टी का विस्तार होगा। बहुजन समाज पार्टी, आम आदमी पार्टी और अन्य दलों के नेता भी रैलियां और सभाएं कर रहे हैं। प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी मध्य प्रदेश ने विधानसभा चुनाव में शत प्रतिशत मतदान सुनिश्चित करने के लिए जनता की आवाज आकाशवाणी के साथ नामक एक खास कार्यक्रम शुरू किया है। इसमें हम आम लोगों द्वारा मतदान के लिए की जा रही अपील को शामिल कर रहे हैं ताकि अन्य श्रोता भी मतदान के लिए प्रेरित हो। बस फिर देर क्या है, अपनी आवाज में मतदान क्यों करना चाहिए पर केंद्रित एक बढ़िया सा वीडियो संदेश रिकॉर्ड करिए और अपने नाम और शहर के नाम के साथ हमारे WhatsApp number nine four zero six five two three zero three five पर भेज दीजिए। हम आपके संदेशों को प्रतिदिन हमारे समाचारों के साथ प्रसारित करेंगे और हाँ, आप भी मतदान अवश्य करिए। आइए अब सुनते हैं दमोह से खुशी हुरा और बालाघाट से मनोज नागरगोजे का संदेश।
मतदान एक महत्वपूर्ण नागरिक कर्तव्य है जो हमारे देश को मजबूत और सशक्त बनाता है। मत द्वारा हम अपने आवाज बुलंद करते हैं और देश के निर्णयों में सहभागी होते हैं। इसीलिए कृपया अपने मताधिकार का उपयोग करते हुए इस बार के विधानसभा चुनाव में आप भी अवश्य भाग लें। आपका मत महत्वपूर्ण है।
सारे काम छोड़ दो, सबसे पहले वोट दो। आगामी सत्रह नवंबर को अपने लोकतंत्र को मजबूत सशक्त बनाने हेतु लोकतंत्र रूपी महायज्ञ में एक वोट की आहुति जरूर करें। हमारा एक वोट हमारे लोकतंत्र को मजबूत करेगा। अपना वोट बिना लालच, प्रलोभन, डर व भय मुक्त होकर करें और प्रदेश में स्वच्छ छवि की सरकार बनाने में अपना अमूल्य योगदान दें।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। प्रदेश में 17 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव में अधिक से अधिक मतदान को लेकर मतदाताओं को जागरूक किया जा रहा है।
आगरमालवा स्थित शासकीय महाविद्यालय में पहली बार वोट डालने वाले मतदाताओं का सम्मेलन आयोजित कर नौ मतदाताओं को मताधिकार का महत्व बताते हुए उन्हें नैतिक मतदान की शपथ दिलाई गई। टीकमगढ़ शहर में दीपोत्सव और रंगोली सजाकर अधिकारियों ने नागरिकों को मतदान करने की शपथ दिलाई। कार्यक्रम के दौरान दीपदान और रंगोली बनाकर नागरिकों से मतदान करने की अपील की गई। सीहोर जिले में मतदाता जागरूकता अभियान के तहत जिले भर में स्वीप गतिविधियाँ आयोजित की जा रही हैं। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने डिजिटल विज्ञापन नीति 2023 को मंजूरी दे दी है, जिससे सरकार की विज्ञापन शाखा केंद्रीय संचार ब्यूरो को डिजिटल मीडिया पर प्रचार तंत्र को मजबूत बनाने में मदद मिलेगी। ये नीति केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं, कार्यक्रमों और नीतियों के प्रचार प्रसार से जागरूकता फैलाने के केंद्रीय संचार ब्यूरो के मिशन में महत्वपूर्ण कदम साबित होगी। इस नीति के माध्यम से केंद्रीय संचार ब्यूरो को ओटीटी और वीडियो ऑन डिमांड स्पेस जैसे प्लेटफॉर्म के लिए एजेंसियों और संस्थाओं का पैनल बनाने का अधिकार मिलेगा। अभी सरकार के सभी मंत्रालयों और विभागों के भी अलग अलग सोशल मीडिया हैंडल हैं और नई नीति के अमल में आने के बाद इनकी पहुंच भी बढ़ जाएगी। पाँच दिवसीय दीपोत्सव पर्व की शुरुआत कल धनतेरस से हो गई है। धनतेरस के अवसर पर बाजारों में बर्तन, आभूषण, इलेक्ट्रॉनिक और अन्य दुकानों पर लोगों की भीड़ देखी गई। आकर्षक सजावट ने बाजारों में और रौनक बढ़ा दी। लोगों ने घरों में भगवान धन्वंतरी की पूजा की और आयुर्वेद दिवस भी मनाया। दीपोत्सव के दूसरे दिन आज रूप चतुर्दशी मनाई जा रही है। इसको लेकर भी लोगों में खासा उत्साह है। आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप में कल दक्षिण अफ्रीका ने अफगानिस्तान को पाँच विकेट से हरा दिया। दक्षिण अफ्रीका ने जीत के लिए 245 रनों का लक्ष्य पंद्रह गेंद शेष रहते हासिल कर लिया। इससे पहले बल्लेबाजी करते हुए अफगानिस्तान ने निर्धारित 50 ओवर में दो रन बनाए। दक्षिण अफ्रीका पहले विश्व कप के सेमीफाइनल में पहुँच चुका है और सोलह नवंबर को कोलकाता के ईडन गार्डन्स में ऑस्ट्रेलिया से भिड़ेगा। आज पुणे में सुबह साढ़े दस बजे से ऑस्ट्रेलिया और बांग्लादेश के बीच मैच खेला जाएगा, जबकि कोलकाता में इंग्लैंड अपने आखिरी ग्रुप लीग मैच में दोपहर दो बजे से पाकिस्तान के खिलाफ मैदान में उतरेगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। इंदौर में तेईस नवंबर को देवउठनी ग्यारस के अवसर पर विवाह और सामूहिक विवाह सम्मेलन आयोजित होंगे। इनमें बाल विवाह की रोकथाम हेतु कलेक्टर डॉक्टर इलैया राजा टी द्वारा अनुविभागीय अधिकारी की अध्यक्षता में दल का गठन किया गया है। एनजीटी और केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुपालन में कटनी जिले के कलेक्टर ने पटाखों की जाँच हेतु छापामार कार्रवाई के लिए दल गठित किया है। सागर में विधानसभा क्षेत्र चालीस नरयावली के अनुविभागीय अधिकारी और रिटर्निंग ऑफिसर के प्रतिवेदन पर कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी दीपक आर्य ने ग्राम पंचायत साईखेड़ा के सचिव द्रौपदी अहिरवार को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। सतना कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी अनुराग वर्मा ने विधानसभा निर्वाचन को ध्यान में रखते हुए दिवाली अमावस्या मेले में शामिल होने वाले श्रद्धालुओं से पंद्रह नवंबर को हर हाल में अपने गंतव्य रवाना हो जाने की अपील की है। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।